Welcome to the channel people teacher. इस वीडियो में हम कवर करेंगे CTET previous year question paper को, और ये जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर होगा वो 20 सितंबर 2015 का पेपर होगा। इसमें हम मैथ्स के पोर्शन को कवर करेंगे। आइए देखते हैं मैथ्स में किस तरह के क्वेश्चंस पूछे गए थे 2015 में। तो इस तरह से यहाँ पर क्वेश्चन पेपर आया था मैथ्स का। फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे 31 नंबर से स्टार्ट होता है, जिसमें दिया गया है कि लकड़ी के एक बक्से में 10290 पुस्तकों पुस्तकों को पैक किया जाता है, बुक्स को पैक किया जाता है। यदि एक बक्से में 98 बुक्स पैक हो जाती हैं तो एक बक्से का मूल्य जो है वो 518 है, मतलब पाँच सौ अट्ठारह रुपये एक बक्से का मूल्य दिया गया है। तो पुस्तकों को, इतनी पुस्तकों को, या ये जो आपको क्वांटिटी दी गई है 10290, इसको जो है पैक करने में कुल कितना मूल्य लगेगा बक्से का। तो इसको निकालने के लिए आप देखिए यहाँ पर कुल बक्सों की संख्या जो है उससे आप जो है पहले संख्या निकालिए। तो यहाँ पर कुल जो बुक्स दी गई हैं यहाँ पर वो हो जाती हैं 10290 और टोटल यहाँ पे पुस्तकें यहाँ पे नाइनटीन नाइन्टी एट बोली गई हैं। एक बक्से में 98 बुक्स आती हैं, यानी कि कुल कितनी संख्या हो जाएगी बक्से की यहाँ पर, तो इसको डिवाइड करेंगे 105 आ जाएगा यहाँ पे। 105 जो आया है इसका मतलब हो गया कि ये बक्से की संख्या है यहाँ पर, और एक बक्से के लिए जो मूल्य दिया गया था वो पाँच सौ अट्ठारह रुपये दिया गया था, तो 105 बक्से का मूल्य यहाँ पे आ जाएगा 549390। तो यहाँ पर 5 बक्से का आपको मूल्य दिया गया है, जिसमें ए ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। Fifty four thousand three hundred ninety जो रुपीज़, ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट है इसके लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे आ जाता है, प्राथमिक स्तर पर लंबाई को मापना, यानी कि किसी भी लेंथ को मेजरमेंट करना है यहाँ पर। विषय पढ़ाने के लिए कौन सा श्रेणी क्रम उत्तम होगा? तो यहाँ पे आपको स्टेप बाय स्टेप बताना है कि कौन सा करेक्ट होगा लंबाई को मापने के लिए। पहले है तुलना करना, तो सेकंड में भी है तुलना करना। इसके बाद सेकंड यहाँ पे दिया गया है फर्स्ट में अप्रमाणिक मापों का उपयोग करना, यहाँ पे भी दिया गया है अप्रमाणिक मापों का उपयोग करना सेकंड ऑप्शन में। देन थर्ड स्टेप इसमें आता है प्रमाणिक इकाइयों को विकसित करना, और बी ऑप्शन जो आ जाता है इसमें प्रमाणिक मापों मापों को जो का जो है उपयोग करना है। इकाइयों को विकसित करने के लिए जो है हम लंबाई का माप नहीं करते हैं, बल्कि मापों का इसमें उपयोग किया जाएगा और उसके बाद प्रमाणिक इकाइयों को विकसित किया जाएगा। तो ये बी ऑप्शन यहाँ पे सुटेबल हो जाएगा। इसमें पहले तुलना की जाएगी, यानी कि कंपैरिजन किया जाएगा, और फिर जो सर्टिफाइड जो है मेजरमेंट है उनका उपयोग किया जाएगा।
नॉन सर्टिफाइड जो मेज़रमेंट है उनका उपयोग किया जाएगा, फिर जो है सर्टिफाइड जो मेज़रमेंट है उनका उपयोग करेंगे और उसके बाद जो प्रमाणिक इकाइयाँ हैं यानी कि जो सर्टिफाइड यूनिट्स हैं उनको विकसित किया जाएगा। तो इस तरह से यहाँ पे बी ऑप्शन करेक्ट हो जाता है लंबाई को मापने के लिए। नेक्स्ट यहाँ पे क्वेश्चन आ जाता है, चौथी कक्षा में, चौथी कक्षा के विद्यार्थियों के लिए अधिगम उद्देश्य दिया गया है। उद्देश्य इसमें बताया गया है कि विद्यार्थी दशमलव वाली दो संख्याओं की, जो कि दशमलव के दो स्थान तक है, को क्रम में रखने और उसकी तुलना करने की योग्यता रखते हैं। तो यहाँ पर विद्यार्थी इस कैपेबल होते हैं कि दशमलव की जो दो संख्याएँ होती हैं उनको क्रम से लगा सकें, उनको स्थान पर लगा सकें और उसमें जो है तुलना कर सकते हैं, वो कंपैरिजन कर सकते हैं। तो ये जो अधिगम है इसका उद्देश्य क्या है यहाँ पर, तो ये विषयात्मक ध्येय है। डी ऑप्शन इसमें करेक्ट हो जाएगा, यानी कि ये पर्टिकुलर जो है एक सब्जेक्ट से रिलेटेड है, तो इसलिए यहाँ पर विषयात्मक ध्येय हो जाएगा ये। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे आता है, क्लास फोर्थ में सममिति और परावर्तन की ज्यामिति संकल्पनाओं में वृद्धि की वृद्धि के लिए निम्नलिखित में से कौन सा व्यवहार कौशल उपकरणों की आवश्यकता है? तो यहाँ पर सममिति और परावर्तन के ज्यामिति जो इनके कॉन्सेप्ट होते हैं, जियोमेट्री के कॉन्सेप्ट, इसमें वृद्धि करने के लिए मतलब इंक्रीमेंट देखने के लिए कौन से व्यवहार कौशल कौशल के उपकरण की आवश्यकता होगी? तो यहाँ पर हम जो है बिंदु सीट को दिखाएंगे जिसमें ज्यामितीय आकृतियाँ बनेंगी। तो यहाँ पे बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा इसके लिए। ये डॉटेड पेपर्स होते हैं जिसमें हम जो है आकृतियाँ इसमें बना के दिखाते हैं बच्चों को, तो बी ऑप्शन इसके लिए करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे आ जाता है, क्लास फिफ्थ में गणित के पिराम पीरियड गणित के पीरियड में यह वाद विवाद यानी कि डिबेट किया जाता है मैथ्स के पीरियड में कि शून्य सबसे अधिक प्रभावशाली संख्या है जो बच्चों को प्रोत्साहित करता है। ये जो डिबेट है ये बच्चे को किस लिए जो है मोटिवेट करेगा, तो इसमें जो है बच्चे एनालाइज करेंगे और जो है कम्युनिकेट करेंगे। तो विश्लेषण और संप्रेषण के लिए जो है ये इम्पोर्टेंट हो जाएगा, जिसमें आप डिबेट रखते हैं कि शून्य सबसे अधिक प्रभावित प्रभावशाली संख्या क्यों है। तो सबसे पहले बच्चे एनालाइज करेंगे, विश्लेषण करेंगे चीज़ों का, अपने तथ्य का, उसके बाद वो कम्युनिकेट करेंगे, एक दूसरे से बातचीत करेंगे यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे आ जाता है लर्निंग डिसऑर्डर से। तो यहाँ पर बताया गया है कि यदि एक विद्यार्थी को संख्याओं तथा परिकलन यानी कि नंबर्स को समझने में और कैलकुलेशन करने में प्रॉब्लम हो रही है तो वो विद्यार्थी जो है किस प्रकार के लर्निंग डिसऑर्डर से जूझ रहा है यहाँ पर। तो हम जब भी देखते हैं कि मैथ से रिलेटेड यानी कि कैलकुलेशन से रिलेटेड बच्चे को प्रॉब्लम होती है तो वो डिसकैलकुलिया होता है। यहाँ पे गणितीय अक्षमता हो जाएगा, डिसकैलकुलिया, बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। कैलकुलेशन से आप याद कर सकते हैं dyscalculia. Next question is about प्राथमिक स्तर पर शिक्षार्थियों के लिए व्यवहारिक उपकरणों का महत्व है क्योंकि यह बहुत मदद करते हैं। तो प्राथमिक स्तर पर जो व्यवहारिक उपकरण होते हैं वो किसमें मदद करते हैं? तो मूल गणितीय संकल्पनाओं को समझने में मदद करते हैं। जो बेसिक जो है कॉन्सेप्ट्स होते हैं मैथ्स के, उनको समझने के लिए व्यवहारिक उपकरण आवश्यक होते हैं। सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे थर्टी एट नंबर पे आ जाता है, कौन सा खुला अंत वाला प्रश्न है? ओपन एंडेड क्वेश्चन कौन सा हो जाता है इसमें से? ओपन एंडेड क्वेश्चन का मतलब हो जाता है जिसमें डाइवर्जेंट थिंकिंग होगी, यानी कि एक ही प्रॉब्लम के आप जो है कई सारे जो है सॉल्यूशन रखते हैं, तब उसको हम कहते हैं कि ये ओपन एंडेड क्वेश्चन है। और एक ही प्रॉब्लम का एक ही आंसर होगा, फिक्स्ड आंसर होगा, उसका मतलब है कि ये क्लोज एंडेड क्वेश्चन है। तो यहाँ पर देखिए फर्स्ट ऑप्शन बताया गया है कि आप पंद्रह को तीन से गुणा किस प्रकार करेंगे, तो ये एक फिक्स्ड आंसर हो गया यहाँ पर। इसका मतलब है कि ये क्लोज्ड एंडेड क्वेश्चन है यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, नेक्स्ट पॉइंट है यहाँ पर कि कोई दो संख्याएँ लिखिए जिनका गुणनफल जो है 45 हो। तो ये दिखाने के आपके पास कई सारे तरीके होंगे, तो यहाँ पर डाइवर्स तरीके हो जाएंगे, कई सारे तरीकों से आप दिखा सकते हैं कि इनका गुणनफल जो है 45 है। तो इस तरह से आप देखिए यहाँ पर फाइव इंटू नाइन करेंगे तब भी फोर्टी फाइव आएगा, यहाँ पे थ्री इंटू फिफ्टीन करेंगे तब भी फोर्टी फाइव आएगा। इस तरह से आप कई सारे जो है तरीके इसमें निकाल सकते हैं फोर्टी फाइव लाने के। तो इस तरह से ये जो क्वेश्चन होगा हमारा, ये ओपन एंडेड क्वेश्चन हो जाएगा। इसमें हम कई सारे तरीके ढूंढ सकते हैं इसे निकालने के। उसके बाद यहाँ पे जो है सी पॉइंट दिया गया है कि संख्या रेखा का प्रयोग करते हुए तीन बार पंद्रह का मान जो है ज्ञात कीजिए। तो ये भी फिक्स्ड क्वेश्चन हो गया कि संख्या रेखा का प्रयोग करते हुए हम तीन बार पंद्रह का मान ज्ञात करेंगे और फिफ्टीन इंटू थ्री पूछा गया है, तो ये भी फिक्स्ड क्वेश्चन हो गया। इस तरह से यहाँ पे बी ऑप्शन करेक्ट हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे आ जाता है, कक्षा बा कक्षा दो में कुछ विद्यार्थी हैं जो हासिल वाले दो अंकों की संख्याओं को जोड़ में कठिनाई का सामना करते हैं। इस समस्या का कारण क्या हो सकता है? गणित में उनकी रुचि नहीं है, या फिर अंकित मान और स्थानीय मान में अंतर नहीं समझ पा रहे हैं बच्चे, या फिर शून्य का महत्व नहीं समझते हैं, या पुनर्समूहीकरण की प्रक्रिया को समझने का अभाव है। तो ये एकदम करेक्ट ऑप्शन यहाँ पे हो जाता है कि बच्चे जो है पुनर्समूहीकरण नहीं कर पा रहे हैं यहाँ पर, जिसकी वजह से वो हासिल वाले क्वेश्चंस को नहीं समझ पाते हैं। तो इस तरह से यहाँ पे देखिए, जैसे 44 लिखा है और 89 लिखा है, तो इसको प्लस करना है यहाँ पर, तो 4 प्लस नाइन करेंगे यहाँ पर तो आ जाएगा यहाँ पे 13, 13 में 3 लिखेंगे और एक यहाँ पे लिख देंगे। और इसमें जो है बच्चा ये जो एक है इसको कोऑर्डिनेट करने में प्रॉब्लम फेस करता है, तो यहाँ पे जो है फिर से जो है 13 आ जाएगा। इस तरह से बच्चा इसमें जो है कोऑर्डिनेट नहीं कर पाता है, तो वो यहाँ पे हो सकता है 12 ही लिख दे इन दोनों को प्लस करके मात्र। तो इस तरह से जो है बच्चे पुनर्समूहीकरण की प्रक्रिया को नहीं समझ पाते हैं। इसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, प्राथमिक स्तर पर गणित की अच्छी पाठ्य पुस्तक के लिए निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता महत्वपूर्ण है? तो कौन सी महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण है यहाँ पे विशेषता? उसमें अवधारणा का परिचय संदर्भों के द्वारा दिया जाना चाहिए, या फिर केवल बहुत से अभ्यास होने चाहिए जिससे कि यथा तथ्य अभ्यास किया जा सके, या फिर मोटी और बड़ी होनी चाहिए वो, और आकर्षक और रंगीन होनी चाहिए। इन चारों में से यहाँ पे ए ऑप्शन करेक्ट हो जाता है कि उसमें जो अवधारणाएँ हैं, जो कॉन्सेप्ट दिए गए हैं, उनका परिचय संदर्भ के साथ में किया जाना चाहिए, क्योंकि ये प्राथमिक स्तर की बात हम कर रहे हैं, फर्स्ट टू फिफ्थ की बात कर रहे हैं। तो यहाँ पे ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन वैन हिल से आता है। यहाँ पे वैन हिल से क्वेश्चन जो है हमेशा आते हैं। तो वैन हिले के ज्यामितीय स्तर के अनुसार जो विद्यार्थी आकृतियों को, को दिखावट के अनुसार वर्णित या वर्गीकृत करते हैं वे हैं, वो कौन से विद्यार्थी होते हैं? तो ये जीरो स्तर के विद्यार्थी होते हैं, इनका मानसिक चित्रण के आधार पर जीरो स्तर बताया जाता है। तो जीरो स्तर में मानसिक चित्रण आते हैं यहाँ पर। डी ऑप्शन इसमें करेक्ट हो जाएगा कि जो विद्यार्थी सिर्फ उसकी आकृतियों को देखकर जो है वर्गीकृत कर लेते हैं ज्यामितीय स्तर पर, तो उनको स्तर जीरो में रखा जाता है मानसिक चित्रण के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाएगा यहाँ पर, गणित की कक्षा में संप्रेषण का उल्लेख किस क्षमता का विकास करना होता है? तो मैथ्स की क्लास में जब हम कम्युनिकेट करते हैं तो किस तरह से करते हैं? तो यहाँ पर बार ग्राफ यानी कि दंड आरेख को देखकर आंकड़ों का अर्थ लगाना या फिर कक्षा में पूछे गए प्रश्नों का तुरंत उत्तर देना।
या सी ऑप्शन है यहाँ पर कि गणित की समस्याओं को दूसरों के विचारों में खंडन करना, या डी ऑप्शन आ जाता है कि गणितीय विचारों को सुव्यवस्थित, संचित तथा स्पष्ट करना। तो जब हम गणित के क्लास में भाषा का प्रयोग करते हैं, कम्युनिकेट करते हैं वहाँ पर, तो उसका जो है उद्देश्य होता है कि हम गणितीय विचारों को सुव्यवस्थित कर सकें, संचित कर सकें और स्पष्ट करते कर सकें। इस क्षमता का विकास करते हैं हम। डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, यदि एक शिक्षार्थी पूर्णांकों, भिन्नों, दशमलव संख्याओं पर चारों आधारभूत संक्रियाएँ संपन्न करने में समर्थ होता है तो वह है, तो वह कौन से लेवल पे है? तो इसका मतलब हो जाता है वो संक्रियात्मक अवस्था में आ चुका है, क्योंकि उसके सारे कॉन्सेप्ट यहाँ पे क्लियर होते हैं। सी ऑप्शन करेक्ट है यहाँ पर। और इसमें जो चार आधारभूत संक्रियाएँ होती हैं वो हो जाती हैं जोड़ करना यानी कि प्लस, घटाना यानी कि माइनस करना, गुणा इंटू भाग करना, डिवाइड करना। द नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे एनसीएफ से आ जाता है। एनसीएफ राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा 2005 सिफारिश करता है कि प्राथमिक स्तर पर गणित को शिक्षा का केंद्र होना चाहिए। क्यों सिफारिश करता है वो कि गणित को शिक्षा का केंद्र होना चाहिए? क्योंकि गणित जो है वो बच्चों को कक्षा कक्ष में की गई पढ़ाई को विद्यार्थियों के दैनिक जीवन से जोड़ने में सहायता करती है। तो सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि ये जो चीज़ है, मतलब जो चीज़ बच्चों को रियल लाइफ से कनेक्ट करेगी वो हमेशा करेक्ट होगी। तो यहाँ पे सी ऑप्शन में करेक्ट हो जाएगा इसके लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। निम्नलिखित में से कौन सा संख्या की समझ का महत्वपूर्ण पहलू नहीं है? संख्या की समझ अगर विकसित करनी है तो उसमें क्या इंपॉर्टेंट होता है? पद पंक्तिबद्धता होनी चाहिए, सीरिएशन होना चाहिए वहाँ पे, और बी ऑप्शन है गणना, कैलकुलेशन का पता होना चाहिए। अंक लिखना जो है ये संख्या की समझ के पहलू में नहीं आता है। सी ऑप्शन यहाँ पे इनकरेक्ट हो जाएगा और जो नहीं है वही पूछा गया है हमसे। संरक्षण करना भी इसमें आता है, तो सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अध्यापक ने कक्षा फोर्थ में छात्रों को 36 टाइल दिए हैं, 36 टाइल दी गई हैं यहाँ पर। उन्हें सभी संभव आयतों में व्यवस्थित करने के लिए कहा गया है। इस जो है क्रियाकलाप द्वारा निम्नलिखित में से कौन सी संकल्पना को संबोधित नहीं किया जा सकता है? तो ये जो 36 टाइल्स हैं इनके द्वारा बच्चे यहाँ पर क्षेत्रफल को ज्ञात कर सकते हैं, गुणनखंड को ज्ञात कर सकते हैं, गुणनफल को ज्ञात कर सकते हैं, लेकिन जो आयतन है इसको नहीं निकाल सकते हैं। तो यहाँ पर सी ऑप्शन इसमें करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन इज अबाउट दस हज़ार, तो आपको दस हज़ार लिखने हैं, उसके बाद दस सौ तो दस सौ लिखिएगा, और उसके बाद दस दहाई तो दस दहाई लिखिएगा। दहाई का मतलब होता है एक जीरो और सौ का मतलब होता है दो ज़ीरो, हज़ार का मतलब होता है तीन ज़ीरो। तो दस दस पहले से लिखा था तो उसमें दस लिख लेंगे और बाकी के ज़ीरो लगा के इनको प्लस करिएगा तो यहाँ पर आंसर आ जाएगा ट्रिपल वन डबल ज़ीरो। तो इसमें बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा इसके लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। इस तरह से नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर one two double one two को इलेवन से भाग देना है और one three double two three को भाग देना है तेरह से। यहाँ पर शेषफल का योग आपको बताना है इसमें। तो संख्या लिखिएगा, पहले तो इलेवन से वन टाइम जाएगी, वन रिमाइंडर बचेगा, वन फिर से नोट करेंगे यहाँ पर, फिर वन टाइम चला जाएगा तो वन लिखेंगे यहाँ पे, पूरा कट जाएगा। उसके बाद यहाँ पे जो ट्वेल्व बचेगा रिमाइंडर में वो यहाँ पे नोट करेंगे, एक ज़ीरो बढ़ा के आप यहाँ पे जो है दोनों संख्याओं को नोट कर लेते हैं। उसके बाद वन टाइम ये संख्या जाती है तो रिमाइंडर यहाँ पे वन बचेगा। इसी तरह से इसमें भी भाग कर लेंगे तो यहाँ पर रिमाइंडर टू बचता है। तो वन और टू को प्लस करेंगे, थ्री यहाँ पे योगफल आ जाएगा इनका, जिसमें ए ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे प्लेस वैल्यू और फेस वैल्यू से किया गया है। तो यहाँ पर सिक्स की प्लेस वैल्यू पूछी जा रही है तो तीन ये ज़ीरो लगा दीजिएगा यहाँ पे सिक्स लिख के, मतलब जितने नंबर पे संख्या होगी उससे पहले जितने भी नंबर्स होंगे उतने के हम ज़ीरो लगा देते हैं। चार यहाँ पे चार का अंकित मान पूछा जा रहा है तो वो चार ही रहेगा। तो छः हज़ार से चार को माइनस कर देंगे यहाँ पर, जो बचेगा वो आपका आंसर हो जाएगा। सी यहाँ पे आपका आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है यहाँ पे तीस छत्तीस और बयालीस के सबसे छोटे सर्वगुणज और सबसे बड़े सर्वगुणज यानी कि एलसीएम और एचसीएफ की बात की जा रही है यहाँ पे। तो सबसे पहले आप एलसीएम निकालिएगा इन सबके और इसके बाद जो है एचसीएफ निकाले जाएँगे। तो यहाँ पे देखिए तीस, तीस के गुणनखंड ये हैं, छत्तीस और बयालीस, इन सब का जो है एलसीएम जब निकालते हैं तो यहाँ पर आ जाता है छत्तीस गुणे पैंतीस, तो ये आपका आंसर आ जाएगा बारह सौ साठ। इसके बाद सब एचसीएफ निकालेंगे यहाँ पर, जिसमें आप जो है थ्री इंटू टू करेंगे क्योंकि वो सबसे कॉमन संख्या है जो सब में पाई जा रही है, तो यहाँ पर सिक्स इसका एचसीएफ आ जाएगा। मतलब वो बड़ी से बड़ी संख्या जिससे ये सारी संख्याएँ कट जाएं वो हमेशा एचसीएफ होगा। तो यहाँ पे इंटू कर देंगे एलसीएम, एलसीएम और एचसीएफ का इंटू पूछा गया था इनके, तो ये आपका आंसर हो जाएगा पचहत्तर साठ। तो यहाँ पे देखिए डी ऑप्शन इसके लिए करेक्ट हो जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे आ जाता है, 84 के सभी धनात्मक गुणनखंडों का योग जो सात के गुणज हैं वो आपको बताने हैं। तो 84 के कौन-कौन से गुणज हैं यहाँ पर, सब गुणनखंड लिखेंगे यहाँ पर जो धनात्मक होंगे। तो सात, चौदह, इक्कीस, अट्ठाईस, बयालीस ये सारे हो जाते हैं और स्वयं वो संख्या। तो यहाँ पे सात से जो बड़े हैं तो सारे ही सात से बड़े हैं, सबको प्लस कर लेंगे, 196 यहाँ पे आंसर आ जाएगा आपका, सी ऑप्शन करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे आ जाता है, जब दिल्ली का समय आठ बजकर उनचास मिनट है तब सिडनी का सिडनी का जो समय है वो एक बजकर उन्नीस मिनट है। तो ये एएम है और वो वहाँ पे पीएम है। तो दिल्ली के समय जब ग्यारह बजकर उन्नीस मिनट होता है एएम पर तो सिडनी का समय क्या होगा यहाँ पे। तो आप यहाँ पे पहले तो डिफरेंस निकालिए कि कितना है। तो जब एक बजता है वहाँ पे सिडनी का तो यहाँ पे आठ साढ़े आठ बज रहा है, तो उसमें जो टाइम लैप आ जाएगा वो आठ घंटे चार घंटे चालीस तीस मिनट का आ जाता है, मतलब कि साढ़े चार घंटे का गैप है यहाँ पर सिडनी और दिल्ली के टाइम में। तो साढ़े चार घंटे आप ग्यारह बजकर उन्नीस मिनट में प्लस कर देंगे यहाँ पर, जिसमें आपका आंसर आ जाएगा यहाँ पे पंद्रह उनचास का। पंद्रह उनचास का मतलब हो जाता है कि यहाँ पर तीन बज के उनचास मिनट हुआ है, जिसमें आपका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। और ये पीएम का टाइम है, क्योंकि यहाँ पर एएम का टाइम था तो यहाँ पे तीन जब बजेंगे तो पीएम हो चुका होगा, तो इसमें बी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, एक मानचित्र पर आधा सेंटीमीटर भूमि पर 125 किलोमीटर दर्शाता है और यदि दो नगरों के बीच की दूरी आपको 2000 किलोमीटर दी गई है तो मानचित्र पर उनके बीच की दूरी क्या होगी। आधा सेंटीमीटर यहाँ पर दिखा रहा है 125 के लिए, तो 125 के लिए जब आधा सेंटीमीटर दिखा रहा है तो एक सेंटीमीटर आप निकालने के लिए 125 जो है इसमें इंटू कर देंगे, डिवाइड कर देंगे इसमें। जब डिवाइड करेंगे तो ये इसके साथ में संख्या आ जाती है और 2000 किलोमीटर निकालेंगे तो 2000 किलोमीटर इसमें ऊपर चला जाएगा। इस तरह से आप यहाँ पे इसको सॉल्व कर लेंगे तो 8 सेंटीमीटर आपका आंसर आ जाएगा यहाँ पर। तो 8 सेंटीमीटर की दूरी है मानचित्र में इन दोनों नगरों के बीच में। बी ऑप्शन आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे आ जाता है कि इनमें से कौन सा स्टेटमेंट रॉन्ग है वो आपको बताना है। तो 25 शतांश इस तरह से यहाँ पे लिखा जाता है, शतांश का मतलब 100 से हो जाता है, तो ये ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, नेक्स्ट पॉइंट है यहाँ पर पॉइंट फिफ्टी सेवन अगर आपको लिखना है तो इस तरह से आप लिखेंगे, ये भी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाता है।
क्योंकि पॉइंट के बाद दो संख्या तक आप ज़ीरो बढ़ा, बढ़ाएँगे तो उसका कोई भी सेंस नहीं होता है। नेक्स्ट यहाँ पे सी ऑप्शन आ जाता है, तो ये भी बी वाला ऑप्शन करेक्ट है। सी ऑप्शन है जिसमें बताया गया है कि 30 सेंटीमीटर भुजा वाले वर्ग का क्षेत्रफल 4.5 मीटर इंटू पॉइंट टू मीटर आयत के क्षेत्रफल के समान है। तो ये स्टेटमेंट यहाँ पे चेक कर लेते हैं। 30 सेंटीमीटर की वर्ग की जो भुजा है इसका क्षेत्रफल, वर्ग का क्षेत्रफल आ जाएगा, भुजा स्क्वायर करेंगे तो 30 का स्क्वायर आ जाएगा, तो इसका मतलब 900 सेंटीमीटर इसका जो है वर्ग का क्षेत्रफल आ जाएगा। इसके बाद 4.5 मीटर और 0.2 मीटर का आयतन का क्षेत्रफल है, तो इसको इंटू कर लेते हैं क्योंकि लंबाई गुणे चौड़ाई ही इसका जो है आयत का क्षेत्रफल होता है। इसको जब इंटू करेंगे तो सेंटीमीटर में चेंज करने के लिए 100 से इंटू करेंगे, इसमें दोनों में 100 से इंटू करने के बाद में जो वैल्यू आती है यहाँ पे वो 9000 की आएगी। तो 900 वर्ग सेंटीमीटर वर्ग का क्षेत्रफल था, आयत का क्षेत्रफल यहाँ पे 9000 सेंटीमीटर स्क्वायर आता है। तो इस तरह से ये जो स्टेटमेंट है ये यहाँ पे रॉन्ग है। यही हमसे पूछा गया था कि कौन सा स्टेटमेंट इनमें से रॉन्ग है, तो रॉन्ग वाला स्टेटमेंट यहाँ पे कौन सा हो जाएगा, सी स्टेटमेंट। सी स्टेटमेंट यहाँ पे रॉन्ग हो जाता है, तो यहाँ पे ये हमसे पूछा गया है। इसके बाद जो है नौ हज़ार दो हज़ार नौ मिलीलीटर जो है इसको दो हज़ार ली, दो लीटर और नौ मिलीलीटर लिखा जा सकता है। ये ऑप्शन भी यहाँ पे करेक्ट है क्योंकि एक लीटर में एक हज़ार मिलीलीटर होते हैं यहाँ पे, इसलिए यहाँ पे इस क्वेश्चन में सी ऑप्शन करेक्ट था। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे आ जाता है, किसी विद्यालय में 660 विद्यार्थी हैं, इन विद्यार्थियों का दो तिहाई लड़के हैं और लड़कों की संख्या का तीन चौथाई लड़कियाँ हैं। यहाँ पर तीन चौथाई और लड़कियों की संख्या का एक चौथाई खिलाड़ी हैं यहाँ पर, तो कुल खिलाड़ियों की आपको संख्या बतानी है इनमें से। तो आइए देखते हैं इन टर्म्स को यूज़ करके इसको सॉल्व करते हैं। तो ये देखिए यहाँ पर कुल जो है विद्यार्थी 660 थे, लड़कों की संख्या जो है दो तिहाई है कुल का, तो ये 440 आ जाएँगे। लड़कियों की संख्या जो है इसमें से माइनस कर देंगे तो निकल आएगी, और लड़कों की संख्या जो खिलाड़ी हैं वो तीन चौथाई हैं, तो वो निकालेंगे यहाँ पर लड़कों की संख्या में से जो 330 आ जाएँगे। लड़कियों की संख्या जो है वो एक चौथाई है, तो एक चौथाई निकालने के लिए लड़कियों की संख्या का एक चौथाई कर देंगे तो 55 यहाँ पे लड़कियाँ हो जाएँगी खिलाड़ी। दोनों नंबर्स को प्लस कर लेते हैं 330 और 55 को, तो यहाँ पर कुल खिलाड़ियों की संख्या पता चल जाएगी जो कि 385 है। करेक्ट ऑप्शन यहाँ पे बी ऑप्शन हो जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, रेनू नौ मीटर लंबे सात मीटर चौड़े कमरे के फर्श पर टाइल लगाना चाहती है। टाइलों में निम्न में से, निम्न साइजों में से कौन सा खरीदे कि फर्श पर टाइल किसी टाइल को काटे बगैर लग जाए। तो यहाँ पर आपको जो है टाइल्स का जो है मेज़रमेंट निकालना है। तो कमरे का क्षेत्रफल निकालेंगे सबसे पहले। नौ मीटर और सात मीटर है यहाँ पर, और ऑप्शंस आपके सेंटीमीटर में दिए गए हैं, तो इसको सबसे पहले सेंटीमीटर में कन्वर्ट करेंगे तो एक मीटर में सौ सेंटीमीटर होता है। तो यहाँ पर नौ सौ इंटू सात सौ हो जाएगा, जिसकी वैल्यू यहाँ पे ये आ जाएगी। तो ये कमरे का क्षेत्रफल है जो कि सेंटीमीटर में इस तरह से लिखा जाएगा। और इसके बाद जो है इसका, इस नंबर का जब हम गुणनखंड यहाँ पे निकालते हैं तो उसको पैंतीस गुणे पैंतालीस लिख सकते हैं। तो इस जो है मेजरमेंट के टाइल्स यहाँ पे लेने होंगे, जो ऑप्शन हो जाता है सी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। छः घंटों में सेकंडों की संख्या निम्नलिखित में से कितने मिनट के बराबर होती है? तो यहाँ पर छः घंटे दिए गए हैं। छः घंटे के लिए आपको एक मिनट में साठ सेकंड होते हैं और एक घंटे में साठ मिनट होते हैं। तो इसको साठ इंटू साठ करेंगे क्योंकि इसे हम सेकंड में बदलने जा रहे हैं। और एक दिन में मिनटों की संख्या जो होती है वो चौबीस घंटे गुणे साठ मिनट हो जाएँगे यहाँ पर। तो यहाँ पे आपको एवरेज निकालना है। दोनों को छः घंटे के सेकंड को यहाँ पे एक दिन के सेकंड से डिवाइड कर देंगे तो पंद्रह दिन के बराबर ये वैल्यू हो जाएगी। बी ऑप्शंस में करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। चार घनाकार, घनाकार बक्सों में विमाएँ जो हैं सेंटीमीटर में दी गई हैं। इस तरह से ये जो है मेजरमेंट दिया गया है, लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई का। चार ये बक्से हैं घनाकार लकड़ी के अट्ठारह हज़ार चार सौ चालीस सेंटीमीटर घनों के को पैक करने के लिए कितने बक्सों की यहाँ पे आवश्यकता होगी वो आपको बताने हैं। तो इन नंबर्स का यूज़ करके हम इसको सॉल्व करेंगे। यहाँ पर पहला जो घनाकार बक्सा, बक्से का आयतन है उसको सॉल्व करेंगे तो ये 9000 सेंटीमीटर क्यूब आया। और उसके बाद दूसरे घनाकार बक्से का जो आयतन है वो ये दिया है जो आ गया 9200 सेंटीमीटर क्यूब। तीसरे बक्से का यहाँ पे आता है 9240 सेंटीमीटर क्यूब और चौथे बक्से का आ जाता है 9120 सेंटीमीटर क्यूब। दूसरे और चौथे बक्से का आयतन यहाँ पे प्लस करते हैं तो 18440 आ जाता है यहाँ पे। इसका मतलब हो जाता है कि दूसरे और तीसरे जो बक्से हैं उनका प्रयोग यहाँ पे किया जाएगा क्योंकि उनकी वैल्यू इनकी सेम आ जाती है। तो यहाँ पर बी ऑप्शन के लिए करेक्ट हो जाएगा। दूसरे और तीसरे बक्से का हम उपयोग यहाँ पे करेंगे। ये जो दूसरा बक्सा है और ये यहाँ पे तीसरा बक्सा है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे आता है, किसी आयत की लंबाई यहाँ पर 80 सेंटीमीटर परिमाप वाले एक वर्ग की भुजा की दोगुनी है। यदि आयत की चौड़ाई 20 सेंटीमीटर है तो आयत का क्षेत्रफल सेंटीमीटर स्क्वायर में वर्ग के क्षेत्रफल से कितना अधिक है, ये बताना है आपको। तो वर्ग की भुजा यहाँ पर आपको बतानी पड़ेगी। परिमाप की जो है चार गुनी, चार से डिवाइड कर देते हैं तो यहाँ पे भुजा आ जाती है। तो परिमाप यहाँ पे 80 दिया गया था, चार से डिवाइड करेंगे तो एट, बीस सेंटीमीटर की भुजा हो जाएगी वर्ग की। और यही जो है वर्ग की भुजा की दोगुनी है आयत की जो है लंबाई, तो दोगुनी करेंगे 40 सेंटीमीटर लंबाई हो गई, 20 सेंटीमीटर चौड़ाई दी गई थी आयत की, इसका क्षेत्रफल निकाल लिया लंबाई गुणे चौड़ाई करके, तो 800 वर्ग सेंट 800 सेंटीमीटर स्क्वायर जो है इसका क्षेत्रफल आ गया। वर्ग का क्षेत्रफल निकालेंगे तो भुजा स्क्वायर होता है, 20 सेंटीमीटर की भुजा थी तो 400 वर्ग सेंटीमीटर आ गया। अंतर कर लिया इन दोनों में तो 400 का डिफरेंस आया, सी ऑप्शन इसमें करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। हारून एक फल की दुकान पर गया और डेढ़ दर्जन केले ढाई रुपए प्रति केला के दर से उसने पाया। साढ़े तीन किलो सेब फिफ्टी सेवन पॉइंट एटी प्रति किलो की दर से पाया। डेढ़ किलो आम जो है सेवेंटी फोर फाइव पॉइंट फोर्टी प्रति किलो के दर से पाया और सात सौ पचास पचास ग्राम अंगूर एक सौ बीस के प्रति किलो में पाया है। तो ये सारे आपको रेट दिए गए हैं। यदि आप फल विक्रेता को 500 का नोट देंगे तो विक्रेता आपको कितने रुपए वापस करेगा, वो मूल्य आपको बताना है यहाँ पे। तो आप सबसे पहले कैलकुलेट करिए कितना ये अमाउंट हुआ है यहाँ पे, फिर उसको माइनस कर दीजिएगा तो यहाँ पे आंसर आ जाएगा इसके लिए। तो केले का जो कुल दाम है वो यहाँ पर एक दर्जन आप लिखिए, डेढ़ दर्जन दिया गया था तो यहाँ पे बारह प्लस छः हो जाएगा और मूल्य दिया गया था ढाई रुपये, पैंतालीस रुपये टोटल हो गया। सेब का मूल्य यहाँ पे देखिए वो आ जाएगा दो सौ एक पॉइंट साठ रुपये और उसके बाद आम का मूल्य आ जाता है एक सौ तेरह पॉइंट दस रुपये और अंगूर का मूल्य आ जाता है नब्बे रुपये। इसको जो है एक किलोग्राम यहाँ पे एक हज़ार ग्राम के बराबर होता है, ये भी आप जानते हैं। फलों का की कुल कीमत जोड़ने के लिए यहाँ पे टोटल को प्लस कर देते हैं। उसके बाद इसको 500 से माइनस कर देंगे तो पचास पॉइंट तीस, इसका मतलब है कि वो आपको पचास पॉइंट तीस रुपये जो है वापस करेगा। सी ऑप्शन में करेक्ट हो जाएगा। इस तरह से आपके थर्टी क्वेश्चंस यहाँ पे कंप्लीट हो जाते हैं मैथ्स के लिए।